मैं एक महिने से रोज 50 रुपे की दवाई ले रहा हूँ पर कोई फाइदा नहीं हुआ कोई बात नहीं भाई साब कोई बात नहीं कल से मैं तुमें 40 रुपे की दवाई दूँगा 10 रुपे का फाइदा होगा ठीक है ठीक है पर डाक्टर साब एक बात बताओ मेरे को तो खासी थी फिर आपने मोशन लगनी वाली दवाई क्यों दे दी वो इसलिए तुँ अब खासने से पहले सो बार सोचे का ठीक है ठीक है डाक्टर साब मेरे इस मोटे पेट का कुछ करो इसका तो सिर्फ एक ही इलाज है वो क्या डाक्टर साब तुम रोज सुवै दो ही रोटिया खाया करो ठीक है पर एक बात बता दो डाक्टर साब ये दो रोटिया खाने से पहले खानी है या खाना खाने के बाद में ओहो, चल रोटियों को शोड़ो, स्वश्थे के लिए आप रोज अक्सरसाज किया गरो डाक्टर सहाब, मैं रोज फुटवाल खेलता हूँ, किरकेट और टेनिस भी खेलता हूँ अच्छा ये बताओ, तुम रोज कितनी देर खेलते हो? जब तक मुबाल की बैटरी खतम नहीं हो जाती ओहो, बड़े मूर रखो, यार तुम तो पागल हो गए हो, कैसे हुए? मैंने एक विद्वा से शादी की, उसकी जवान बेटी से मेरे बाप ने शादी की तो मेरी वो बेटी मेरी मा बन गई, उसके घर बेटी हुई, तो वह मेरी बहन हुई, मगर मैं उसकी नानी का शोहर था, इसलिए वह मेरी 89 भी हुई, इसी तरह मेरा बेटा अपने दादी का भाई बन गया, और मैं अपने बेटे का भाणजा, और मेरा बाप मेरा दामाद ब बन गया और मेरा बेटा अपने दादा का साला बन गया। और। अबसे चुप कर। मुझे भी पाइल सूद कम यहां। क्या के लो यह मैं दवाई लिख़ाउं हूं। डक्टर साब दवाई जरूर लिखो लेकिन कड़ी मत लिख्ना। अरे चुप कर बथ। डाक्टर साब दवाई जरू लिख दो पर कड़वी मत लिखना रमत रिखातर एक किलो जलेबी लिखते हूँ बैट जा ज्यादा मत बोल डाक्टर साब परचे पर ऐसा क्या लिखते हो जो सिर्फ मेडिकल स्टोर वाले ही समझ पाते हैं मैं लखता हूँ मन्ना तो लूट लिया और तू भी लूट ले